पूरी दुनिया इस वक्त कुरोना वाइरस के खिलाफ जंग लड़ रही है सभी देशों ने अपनी पूरी ताकट जोक रखी है वहीं दूसरी ओर उत्तर कोरिया को तो जैसे इसकी कोई फिक्र ही नहीं वो अपनी ताकट कहीं और ही दिखा रहा है ताना श्राह किम जोंग उनके इस देश ने मंगलवार को मिसाइले दाग कर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया उत्तर कोरिया ने अपने संस्थापक यानी किम जोंग उनके दादा किम दुतिये सुंग की 108 मी वर्ष गांट के ठीक एक दिन पहले ये मिसाइले दागी फाइटर जेट के जरीए हवा से जमीन पर वार करने वाली इन मिसाइलों को क्रूज मिसाइल माना जा रहा है उत्तरकोरिया के जॉइंट चीफ आफ स्टाफ ने बताया कि क्रूज मिसायलों को उत्तरपूर्व की ओर पूर्वी तटिये शहर मुंचोन के पास के अलाके से सुभे 7 बजे दागा गया ये सिलसिला 40 मिनट तक चला मिसायलों के लौच के साथ उत्तरकोरिया ने पूर्वी तटिये शहर वांसन के ऊपर कई सुखोई वेरियंट फाइटर जेट भी उड़ाए और एंटी ग्राउंड मिसायलों को पूर्वी सागर की ओर दागा इस पूरे इवेंट का टीवी पर भी टेली कास्ट हुआ जिसे देश भर में लोगों ने दिखा दक्षिन कोरिया में होने वाले संसदी चुनाव से ठीक एक दिन पहले हुए इस परिक्षन को इस रूप में भी देखा जा रहा है कि किम जोंग उनने अपनी सैने ताकत दिखाने के लिए ऐसा किया पर सवाल ये है कि जब पूरी दुनिया कोरोना वाइरस से लड़ रही है तो उत्तर कोरिया इतना बेफिक्र कैसे बना हुआ है आपको बता दें कि उत्तर कोरिया ने दावा किया है कि उसके देश में कोरोना वाइरस का एक भी मरीज नहीं है और वो अब तक एस महामारी से बचा हुआ है उत्तरकोरिया का दावा है कि चीन में संकर्मण के मामले सामने आने के तुरंत बाद जन्वरी में ही उसने अपनी सिमाए बंद कर दी थी और इसे रोकने के लिए सख्त अदम उठाय थे वहां के अधिकारी दावा करते हैं कि हमने देश में प्रवेश करने वाले सभी लोगों को क्वारंटाइन किया सभी वस्तुओं को संकर्मण मुक्त करने के साथ ही सिमाओं को बंद करने और समुद्री और हवाई मार को भी बंद करने जैसे बड़े कदम उठाये अना कि उत्तर कोरिया के इस दावे पर सवाल भी उठ रहे हैं दक्षिन कोरिया में अमेरिका के शीर्ष सैनिक कमांडर ने पिछले महिने ही कहा था कि उन्हें पूरा भरुसा है कि उत्तर कोरिया में भी संकर्मण के कई मामले हैं जिन्हें वो छिपा रहा है इसके लावा अमेरिकी राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प भी अप्रत्यक्षूरूप से उत्तर कोरिया के दावे पर सवाल उठा चुके हैं बहराल सच्चा है जो हो फिलहाल उत्तर कोरिया का ये मिसाल परिक्षण दुनिया को हैरान कर रहा है NBT Online की रिपोर्ट